गाइज अगर आपके पास ICICI Bank की एक मल्टी करेंसी ट्रैवल कार्ड है और आपको उस कार्ड में foreign currency load करना है तो आपको ये video se pata chal jaega कि आप कैसे आपकी जो कार्ड है उस कार्ड में मोबाइल ऐप के थ्रू कैसे foreign currency को लोड कर पाएंगे। Hello guys, मेरा नाम है Amit, welcome back to my channel Apexatalk. Guys शायद आपको पता होगा कि मैंने कुछ दिन पहले ICICI Bank की एक forex multi currency travel card apply किया था और वो कार्ड मेरे एड्रेस पे आ चुका है। तो आज इस video में मैं आपको लाइव दिखाऊंगा कि उस कार्ड में कैसे फॉरेक्स करेंसी को लोड किया जाता है। मल्टी करेंसी ट्रैवल कार्ड में अगर आपको foreign currency load करना है तो आपको सबसे पहले आपका जो ICICI Bank है उस ICICI Bank के आई मोबाइल ऐप पे रजिस्टर होना बहुत ही जरूरी है। तो गाइस चलिए सीधे चलते हैं ICICI Bank के आई मोबाइल ऐप पर और आपको दिखाते हैं कैसे इसमें foreign currency load किया जाता है। मैंने सिंगापुर डॉलर इसमें लोड किया है, तो चलिए देखते हैं।
तो पहले तो आपको आई मोबाइल ऐप को ओपन कर लेना होगा। उसके बाद Forex card का जो ऑप्शन है वहाँ पे जाके आपको व्यू बैलेंस के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। तो आपको सामने कार्ड का डिटेल्स आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ऑलरेडी मेरा टेन एच जी डी लोड किया हुआ है, तो और भी करना है, इसलिए नीचे देखिए रीलोड का ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। फिर ऊपर में आपका अकाउंट नंबर शो हो जाएगा, नीचे आपके अकाउंट का बैलेंस शो हो जाएगा। उसके बाद आपका जो ट्रैवल पर्पस है, किस लिए आपको जाना है वो यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। फिर नीचे आपका कंट्री सिलेक्ट करना होगा कि आप कौन से कंट्री में जाना चाहते हैं। उसके बाद आपको कब निकलना है और कब लौटना है उसका भी डेट यहाँ पे आपको एग्जैक्ट डेट आपको एंटर करना होगा, आपका जो वीज़ा है उस वीज़ा के हिसाब से। तो यहाँ पे मैं डेट सिलेक्ट कर देता हूँ पहले। तो यहाँ पे दोनों डेट सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे करेंसी डिटेल्स के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे करेंसी सिलेक्ट करना होगा। तो जैसे कि सिंगापुर का करेंसी है एस जी डी, तो एस जी डी सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नीचे आपको कितना यूनिट चाहिए उसे यहाँ पे एंटर करना होगा। तो नीचे एक्सचेंज रेट भी दिया हुआ है, जैसे कि one S G D is equal to sixty point two seven I N R. ये जो एस जी डी या फिर एक्सचेंज रेट है ये लगातार चेंज होता रहता है, तो आपको जब पैसा लोड करना है तो उस दिन का जो रेट रहेगा उसी हिसाब से आपको लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे थ्री हंड्रेड लिख के यहाँ पे जो नीचे ऐड का ऑप्शन है तो ऐड के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। ऐड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नीचे देखिए रिव्यू your order का ऑप्शन है, तो रिव्यू your order के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। तो आपके सामने एक टर्म्स एंड कंडीशन का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको I agree पे ऑप्शन पे क्लिक करके आगे बढ़ना होगा। तो आपके सामने जो रेट है उसका पूरा डिटेल्स आ जाएगा, मतलब आपके अकाउंट से कितना रुपया डेबिट होगा ये 300 एच जी डी के लिए, तो उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पे आ गया है। तो देखिए यहाँ पे 300 एच जी डी के लिए मुझे देना होगा अठारह हज़ार एक सौ छब्बीस रुपया और इसके साथ 45 रुपया के एक जी एस टी है। तो ये पूरा एक बार चेक करके आपको नीचे टर्म्स एंड कंडीशन के ऑप्शन पे एग्री करके कंटिन्यू टू मेक पेमेंट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा।
फिर यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए आपका जो डेबिट कार्ड है उसका पीछे का ग्रिड नंबर मांगा जाएगा। तो आपका जो डेबिट कार्ड है उसके पीछे में जो ग्रिड वैल्यू है उसको यहाँ पे एंटर करके सबमिट के बटन पे आपको क्लिक करना होगा। तो सबमिट के बटन पे क्लिक करने के साथ साथ आपका जो Forex card है उसमें आप जितना यूनिट लेना चाहते हैं वो तुरंत ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए सक्सेसफुल बोल के आ चुका है। उसका भी मैसेज आपके फ़ोन में साथ ही साथ आ जाएगा कि आपके कार्ड में ये जो पैसा है ऐड हो चुका है। तो यहाँ पे एक बार आपको दिखा देता हूँ बैलेंस के ऑप्शन पे जाके। पहले मेरा टेन एच था, अभी देखिए three hundred ten H हो चुका है।
तो गाइज आपने देखा आप कितने आसानी से आपको जिस कंट्री में जाना है उस कंट्री का जो पैसा है वो इस कार्ड में लोड कर सकते हैं। गाइज video को लेकर अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताना, मैं उसका आंसर जरूर करूंगा। गाइज video अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए thank you, take care and bye.